आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is let x की वैल्यू हमें क्या दे रखी है, एक मैट्रिक्स दे रखी है और यहाँ पे दे रखा है y is equal to alpha times of i plus beta x plus gamma x square. Z की वैल्यू क्या दे रखी है, alpha square i minus alpha beta x plus में बीटा स्क्वायर माइनस में alpha gamma x square. Alpha beta gamma belongs to real values. तो यहाँ पे हमारे पास क्या दे रखा है, y inverse that is equal to one by five minus two by five one by five zero one by five minus two by five zero zero one by five. तो हमें alpha minus beta plus gamma का होल स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या वैल्यू निकालनी है alpha beta gamma की। तो यहाँ पे y is equal to, y is equal to alpha times of identity function. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा alpha zero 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 alpha zero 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 alpha, ठीक है, ये हो गया हमारा प्लस में बीटा टाइम्स ऑफ एक्स। तो यहाँ पे अब कर दो बीटा से मल्टीप्लाई एक्स में, तो यहाँ हो गया zero beta zero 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 beta zero zero zero, ठीक है, गामा एक्स स्क्वायर प्लस में गामा एक्स स्क्वायर। अब एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी, जब एक्स की वैल्यू क्या है zero one zero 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 one zero zero zero, इसको दो बार मल्टीप्लाई करेंगे zero one zero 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 one zero zero zero, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या है हमारी एक्स स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी हमारी वो देख लेते हैं। Zero one zero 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 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो गया जीरो, दूसरी से करोगे तो कितना हो जाएगा अगेन जीरो, तीसरी से करोगे तो कितना हो जाएगा वन। अब यहाँ पे करोगे इससे पहली वाली कॉलम से तो जीरो, दूसरे वाले से करोगे फिर जीरो, तीसरे वाले से करोगे फिर जीरो, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा पूरा पैटर्न ही जीरो आ जाएगा, जीरो, और यहाँ पे कितना आ जाएगा ये भी जीरो हो गया, और जीरो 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 ये भी जीरो हो गया। इससे करोगे तीनों को तो जीरो, इससे फिर करोगे जीरो, और इससे फिर करोगे जीरो, ठीक है। तो ये बन गया हमारा गामा स्क्वायर। तो गामा स्क्वायर को अंदर क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, ठीक है, गामा एक्स स्क्वायर है सॉरी। तो यहाँ पे अंदर क्या आ जाएगा हमारा वन की जगह गामा आ जाएगा, क्योंकि एक ही टर्म में क्या है वन है। तो यहाँ हो गया zero zero gamma zero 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 zero, ठीक है। अब इन तीनों को ऐड कर लेगा तो y की वैल्यू आ गई। Y का मैट्रिक्स क्या बनेगा हमारा वो देख लेते हैं। यहाँ पे y का मैट्रिक्स बन गया alpha ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा beta, यहाँ आ गया गामा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ आ गया जीरो, यहाँ आएगा alpha, यहाँ आएगा beta. तीसरी रो में क्या आएगा, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे अगेन जीरो एंड लास्ट में आएगा alpha, ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ पे हमारे पास एक फंक्शन और है, y मल्टीप्लाई में y inverse that is equal to identity function होगा, ठीक है, और इनवर्स की वैल्यू हमें दे रखी है, इनवर्स की वैल्यू हमें दे रखी है, तो यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई करके कंपेयर कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा y की वैल्यू तो ये आ गई, y मैट्रिक्स आ गया हमारे पास alpha beta gamma zero alpha beta zero zero alpha. अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं इस इनवर्स से, ठीक है, ये कितना है one by five minus two by five, one by five minus two by five, one by five, ठीक है, zero one by five minus two by five, zero one by five minus में two by five. Third row क्या है, zero zero one by five, zero zero one by five, bracket closed that is equal to identity function हमारा one zero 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 one zero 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 one, ठीक है। तो इनको मल्टीप्लाई करते हैं आपस में, तो क्या आ गया हमारा alpha beta gamma को इससे करेंगे तो alpha बाय फाइव, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया हमारा alpha बाय फाइव। अब यहाँ पे alpha beta gamma को इससे करेंगे, beta gamma को इससे करेंगे तो कितना होगा minus two alpha by five और beta by five, minus two alpha by five plus में beta बाय फाइव। अब तीसरी रो से करेंगे तो कितना आएगा alpha by five minus two beta by five and plus gamma by five, ठीक है। और यहाँ पे करेंगे जीरो alpha beta को इससे, तो ये कितना हो गया जीरो हो गया ये टर्म तो, ठीक है। जीरो alpha beta को यहाँ पे करेंगे तो ये क्या हो गया जीरो हो गया। alpha को कर देंगे alpha बाय फाइव, लास्ट वाली रो करेंगे इसको जीरो को beta से तो जीरो, यहाँ पे कितना आ गया वन बाय फाइव, जीरो से करेंगे zero minus two alpha by five, ठीक है, plus beta by five, beta by five, ठीक है। थर्ड रो में करेंगे तो कितना आएगा जीरो जीरो जीरो, तो ये कितना हो गया हमारा जीरो, इसमें करेंगे तो अगेन जीरो, अगेन जीरो, इसमें करेंगे तो कितना होगा alpha by five, bracket closed that is equal to One zero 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 one zero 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 one. अब यहाँ से कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से कंपेयर करोगे तो alpha की वैल्यू कितनी हो गई हमारी फाइव, ठीक है, alpha की वैल्यू फाइव हो गई। तो यहाँ से two alpha minus two alpha by five plus beta by five की वैल्यू कितनी है हमारी जीरो। alpha की वैल्यू फाइव है तो माइनस टू इस तरफ हो गया, इस तरफ जाएगा तो टू, तो बीटा की वैल्यू कितनी होगी दस, ठीक है। अब गामा की वैल्यू भी निकाल लो, गामा की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, alpha बाय फाइव यानी कि वन माइनस में टू बीटा की वैल्यू कितनी होगी पाँच दूनी दस माइनस फोर बचेगा यहाँ पे, प्लस में gamma by five that is equal to zero. तो इस तरफ कितना आ गया हमारा माइनस थ्री, उस तरफ जाएगा तो पाँच मल्टीप्लाई तीन पंद्रह। अब यहाँ पे हमें वैल्यू किसकी निकालनी थी, alpha माइनस beta. Alpha की वैल्यू पाँच माइनस बीटा पाँच, यहाँ पे आ जाएगा हमारा पाँच माइनस दस प्लस में पंद्रह का whole square that is equal to, तो यहाँ पे कितना आ गया हमारा माइनस फाइव और यहाँ पे पंद्रह माइनस फाइव तो दस, दस का स्क्वायर सौ, तो हमारा आंसर कितना आ गया हंड्रेड, ठीक है। Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE Mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।